और अब फटाफट एक नजर आज की कुछ और बड़ी खबरों पार आतंग की वुरहान वानी की मौत के एक महीने से जादा भी जाने के बाद भी पाकिस्तान इसे भुनाने में लगा हुआ है प्यम मोदी के पाकिस्तान अधिकरित कश्मीर को भारत का हिस्सा बताने के बाद पड़ों से मुल्ख तिल मिला उठा है अब पाकिस्तान के गुरिह मंतरी चौज़ी निसार अली खान ने राजनाट से पूचा है कि भारत बताएं कि वे हमें कौन सा पाच पढ़ाना चाता है साथी खान ने कहा कि कोई भी पाकिस्तानी कश्मीरियों पर हो रहे अत्याचारों को लेकर चुप नहीं रहने वाला है निसार अली खान ने एक प्रेस कॉंफरेंस में कहा कि पाकिस्तान कोई पाच नहीं पढ़ेगा निसान ने कहा कि कोई भी विवाद बिना वारता के कैसे सुलग सकता है इसके बार निसान ने कहा कि अगर वे भारत के दबदबे घुसे और कश्मीर पर कबजे का पाथ पढ़ाना चाहते हैं तो मैं भारती गुर्य मंत्री को साथ कहना चाता हूँ कि पाकिस्तान किसी के अधीन में भी रहेगा, ना ही कोई पाकिस्तानी कश्मीर के मौजूदा हालात को स्विकार करेगा पाकिस्तान के एक शीष राजुनाइक ने कहा कि उनका देश पर्मानू परिक्षन पर भारत के साथ समझाता करने को तयार है कधान मंत्री के विदेश मामलों के सलहकार सर्टाज अजीज ने कहा हमने आगी के परिक्षनों को लेकर एक पक्षिया पावंधी घोशिती है पाकिस्तान अपने एक पक्षिया रोख को भारत के साथ भी पक्षिय समझाते में बदलने का विचार करने को तयार है पिछले सकता हुए राज्टियोतों के सम्मेलन के बारे में मीडिया को बताते हुए अजीज ने कहा कि बैठक में ये बात सामने आए कि पाक्षिसान निरंतर रूप से सीजी बीजी का समर्थन करता रहा है और वर्ष 1906 में संयुक्त राश्ट्र महसभा द्वारा इसे सिकार कियो जाने उनके वक्त भी इसके पक्ष में मत दिया था हाई कोट और सुप्रीम कोट में जजों की न्युक्तियों के मामले पर नयाफालिका और सरकार के भी तक राव अब और तेज हो गया है शुक्रवार कोदेश के मुख्य न्याजिश्टी एस्ठाको समेशीन जजों की बेंज ने सरकार से पूछा कि कोलेजियम की सिफारिश के बावजूद अब तक 75 जजों की न्युक्तियां क्यों नहीं हुई है सुप्रीम कोच ने कहा कि कोलेजियम ने हाई कोट में जजों की न्युक्ति के लिए 75 लोगों की लिस्ट भी दिखी लेकिन केंडर ने अब तक इस पर कुछ नहीं किया सुप्रीम कोच ने अटावनी जॉर्नल से कहा अब समय आ गया है कि अदालत इसमें दखर दे और नियाई का देश दे कोट के आकरमक तेवर देखकर अटावनी जॉर्नल ने कोच को आश्वासन दिया कि वो सुप्रीम अथारोटी के सामने मामने को लेख चाइंगे और चर हकते में चबाब देंगे टाइम्स आफ इंडिया अकबास अमूओ के मानेजिंग डिरेक्टर विनीट जैन गुरुवार को ट्विटर पर लोगों के निशाने पर आगये जैन ने गुरुवार को अपने आधिकारिक ट्विटर अकाउंट पर एक पोल दिया जिसमें उन्होंने पूछा अगर पाकिस्तान भारत में आतन की भेज कर मुश्किले पैबर करता है तो क्या भारत को विभारती आतल्खियों को पाकिस्तान भेजना चाहिए ट्विटर पर उनकी इस सवाल का जवाब लोगों को हाँ या ना में देना था इसे पहले जैन ने ट्विट किया हमें यूद किये बिना पाक को सबक सिखाना होगा चाहे गुरिला यूद से या अमेरिका द्वारा अत्याधिक दबाव दिल्वा कर जैन के पोल पर कई ट्विटर यूजर्स नाराज हो गए उन्होंने उन पर तीका हमला बोल दिया रियल स्टेट कंपणी उनिटेक लिमिटेट ने शुकरवार को सुप्रीम पोर्ट से कहा कि वनॉइड और गुर्गाओं की देरी से चल रही दो परियोजनाओं में फ्लैट खरीदारों को पैसा नहीं लगा सकती युनिटेक की ओर से पेश वरिष्ट अधिवक्ता अभिशेक मनुसिंगी ने नयमूर्ती दीपक मिश्टा तथा नयमूर्ती यूयू ललत की पीट के समक्ष कहा हमारे पास पैसा नहीं है कि उन्हें बिल्जर्ज से कितना पैसा लेना है अमेरिका में फिल्म अभी नेता शारुख खान को रोके जाने पर एस पी नेता और यूपी सरकान में मंतरी आजम खान ने पीएम नरिंद्र मोली पनिश्वा नसादा है उन्होंने प्रधान मंतरी को कमजोर और कम भूमत वाला बताया आजम खान ने कल शारुख के सवाल पर कहा देश में मोदी और देश के बाहर मोदी जी के मित्र बराक उबामा जीने नहीं देते लोग आखिर कहा जाए अभी हाल ही बीएसपी के कुछ विधायक बीजेपी में शामिल हुए इस पर आजम ने कहा इस वक्त बीजेपी केंद्र में है ये विधायक वहां ज्यादा कमाई के लिए गए होंगे बीएसपी में अब कुछ रह नहीं गया इसलिए बीजेपी में लंबा हाथ मानने गए हैं आजम खान ने कहा नरेंद्र मोदी अपरागियों को सजाद देने के वज़ाए गोली मानने की कह रहे हैं ये कमिटेट क्राइम है वैसियार पी सी के मुझ्षृरिम है प्रधान मंत्री गोली मानने के लिए ऐसे कहे कर बेफ़कूफ बना रहे हैं जैसे देश को अकाउंट में रुपए डानने वाले की बात कहे कर अगा गया था भारती समुदाय में लापता विमान की खोच के लिए अब तक कि सबसे गहन अभियान में अब तक मिली नाकामी के बावजूद अब आशा जगी है कि 22 जुलाई को लापता हुए वाई सेना के विवान का किसी भी तरह का मलबा समुद्र में तैरता मिल सकेगा हाला कि अभियान की निगरानी कर रहे नौसेना के वरिष्ठ अतिकारियों का कहना है कि अभियान एक नए चरण में पहुँच गया है जिसके तहट अब समुद्र के तल में विमान के अब शेशों को ढूनने की कोशिश की जा रही है वायुसेना के परिवहन विमान ए N32 पर 29 लोग सवा थे जब इसने खराब मौसम के बावजू चिन्नाई से पोर्ट ब्रेयर के लिए उरान भरी थी और थोड़ी की देर बाद आपदा का कोई सिगनल दिये बिना ही गायब हो गया पिछले करीब तीन हफ्तों में विमानों ने हजार भंडे से ज्यादा की उरान भरी है एक समय तो लापता विमान की तलाश में 28 जहाज और एक पंडूबी को भी लगाया गया था इस दोरान बंगाल की खाड़ी के जिस बड़े इलाके में तलाशी अभियान चलाया जा रहा है अमेरिका की रिपॉब्लिकन पार्टी की राश्ट्रपती पार्टी की प्रत्याशी डॉनल्ड ट्रॉम्प, राश्ट्रपती वराक उबामा और देमोकरिटिक पार्टी की राश्ट्रपती पार्टी प्रत्याशी हिलेरी क्लिंटन को इसलाम स्टेट का ये संस अपक परार देने के अपने बयान से पीची हट रहे हैं। पूर्व होकी खिलारी धनराज पिलाई ने नाराजगी जाहिर करते हुए कहा कि रियों में विजे गोयल को कौन जानता है। पूर्व ने धमकी दी थी कि वो गोयल का एक्राडिकेशन प्रत कर देंगे। उनका आरोप था कि मंतरी और उनके साथ चलने वाले लोग प्रतिबंधित शेत्रों में भी जा रहे हैं। रियों उलम्पिक आयजग सम्मिती के वैनेजर सरहा पीटरसन ने भारती उलम्पिक प्रमुख को चिठी लिखकर ये बात कही। चिठी में उन्होंने चेतावनी की बात मंतरी को बताने के लिए भी कहा। इस दिगज फुटबॉल खिलाडी की प्रबंधन कंपनी की और सेश शुतरवार को एक बयान चारी किया गया है। इसे मैसी ने कहा मैंने सन्यास के बारे में गंभीता से सोचा लेकिन अपने देश और इस जर्सी के लिए मेरा प्यार बहुत ज्यादा है। कई फैंज उनसे सन्यास के फैसले को वापस लेने के लिए जुहार लगा रहे थे। अरजिंटीना के राष्टपती मोरिसिया, मिक्रीक और मेसी के आइडिल डियोगो मेरा जोना ने भी उनसे अपने पैसले पर दोबारा विचार करने की गुजारिश की थी। भार्दी क्रिकेट टीम ने डेरिन सेमी अंतराश्ट्री क्रिकेट स्टेडिया में वेसिंडीज के साथ जारी तीस्वे टेस्ट मैक्स के चौथे दिन कल का खेल खत्म होने तक दूसरी पारी में तीन विकेट पर 157 वन बनाकर 288 रनों की एहम बड़त आसिल कही है। भारत ने अपनी पहली पारी में रवीचंदरन, अश्विन और रिधिमान साहा की बेहतरीन शतकिये पारीयों की मदद से 353 रन बनाएं और फिर चौथे दिन भुवरेश्वर कुमार के 33 रन देकर 5 विकेट लेने की उम्दा गेंदवाजी की बदालत वेसिंडीज की पहली हैं उपकप्तान अजिंकर रहाने, 51 और रोहिच शर्मा 41 रनों पर नाबाद लाटे हैं इस न्यूज बुलिटिन में फिल हाल इतना ही ताजा तरीन खबरों को जानने के लिए जोड़े रही मेट्रो टीवी से नमस्कार